ये बात तो आप और हम सभी जानते हैं कि एशिया कप 2022 के बाद में टीम इंडिया को केलना है टीट्वेंडी वल्लकप 2022 एशिया कप में तो चलो फिर भी ठीक है हम सैक्रिफाइस कर लेंगे क्योंकि एशिया कप तो है बहाना असली मक्सद तो आस्टेलिया को उसी के सरजमी पर है हराना और टीट्वेंडी वल्लकप में एक बार फिर जंडा ले रहाना एशिया कप 2022 के तुरत बाद में ही टीम इंडिया टीट्वेंडी वल्लकप के लिए चाने वाली है इसली कप्तान रोई सर्मा ने अपनी स्कॉर्ट भी तयार कर ली है खुद कप्तान रोई सर्मा ने टीट्वेंडी वल्लकप 2022 के लिए टीम इंडिया के स्कॉर्ट की रिपोर्ट में परंदर खिलाडियू को मौका मिलने वाला है आई आपको बताते हैं टीमीडिया के स्कॉर्ट क्या रहेंगी कि इंद 15 खिलाडियू के साथ में रोहित सर्मा जाने वाले हैं और एश्यक अपसे ये कितनी अलग होने वाली है वो भी आपको इस वीडियो को देखने के बाद पता चल जाएगा तो वीडियो को यहां से ध्यान से और पूरा जरूर देखेगा सबसे पहले बात करते हैं ओपनिंग बैट्समैन के बारे में तो इसमें कोई दोहोर राय नहीं है कि रोहित सरमा जो हिट्मैन के नम से भी जाने जाते है और जो कप्तान है इनका नम तो स्कॉर्ट में आता ही है क्योंकि इनके बग़़ोर कहीं न कहीं टीम इंडिया आधी अधूरी नजर आती है तो और यह कोई चोटिल नहों हो को लंबी और बिल्ड करने के लिए जाने जाते हैं अगर बात करी जाए मिडल ओर बल्ले बाजो के बारे में तो पिर नाम विराट कोली का भी आता है विराट कोली टीम इंडिया के रन मशीन है फॉरम में जरूर नहीं है लेकिन इसके लाड़ी को नजर अंदाज नहीं किया जा सकता जिस तरह के इनके आंखडे बोलते हैं वो वाकई में काबिले तारीफ है जी हाँ पच्चास के आसपास की अवरेज रखते हैं तो कोल मिलाकर गुमाफिराकर ये कहा जा सकता है कि विराथ कोली टीम इडिया के लिए तुरुप के के हैं इनके साथ में मिडल अडर पे जादो टीम इडिया के लिए एक नई उम्मीद लेकर आ रहे हैं और इनका कहीं न कहीं मिडल अडर में तय हैं इनके साथ में नज़राने वाले हैं दीपक गुड़ा इसकौर्ड में तो आपको ज़रूर नज़राएंगे आब इनको नज़रांदाज नहीं कर सकते हैं टीट गुड़ा का मिडल अडर में खेलनाता है इनके साथ में रिशब पंद का नाम भी आता है रिशब पंद टीम इडिया के विकेट कीपर बले पाज है रिशब पंद कमाल की गैन बाजो को भी लंबे लंबे जगे लगाने के लिए जाने जाते हैं रिशब पंद टीम इडिया तो जरूर नजर आने वाले हैं। हार्दिक पांडिया वो के लाड़ी है जो गैनबाजी बल्लेबाजी के साथ साथ अब तो फेल्डिंग बैबी तुरूप के बनते जा रहे हैं। बड़ा बतलाव T20 वल्लकप में देखने को मिल सकता है। बहुत अच्छी गैनबाजी करते हैं इनके साथ में नाम रवी विस्णोई का भी आता है। लेकिन अब बात करते हैं तेज गैनबाजी के अंदर। लेकिन एक और तेज गैनबाजी की बात आती है तो फास्ट गैनबाजी की लिस्ट में दीपक चायर भी आप काफी आगे आ चुके हैं। तेज गैनबाजी के अंदर।